आप देखेने हैं टीवी टैन ये पुशामती वेल्कम व्योर्ज उमीद है कि आप सब लोग खेरियत से होंगे आज हम एक बहुत ही एक्साइटिंग और नई एपिसोड के साथ आपके पास आए हैं और वो एपिसोड है वी एस डी सी वी एस डी सी के बारे में एक टुटिरिय आज हम बेसिक से शुरूर करेंगे और आज आपको बताएंगे कि वी एस डी सी का इस्तमाल कैसे किया जा सकता है वी एस डी सी एक बहुत ही जबतस्त अच्छा प्रोफेशनल लेवल सौट पर है और मैं हमेशा इसको रेकमेंड करता हूँ तमाम लोगों को वी एस डी सी का इतना मुश्किल नहीं है अगर आप इसको सीख लें तो आप इससे प्रोफेशनल लेवल की वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं इसके लिए मैं हमेशा रेकमेंड करता हूँ कि आप वी एस डी सी की ऑफिशल वेबसाइट पर जाके वहां से डाउनलोड कीजिए गूगल सेच Otherwise आप किसी भी और वेबसाइट से डाउनलोड करते हैं वह उफिशल वेबसाइट नहीं होती है यह देखिए हम इसके ओफिशल वेबसाइट पर आजाते हैं अप देखते के ओपर इसके ओपर वीडियो सॉफ डाट-कॉम लिखा होना चाहिए इसमें से डाउनलोड में चले जो सबसे पहले इंटरफेस आएगा वो थोड़ा मुख्लफ रहेगा उससे जो अभी आप मेरे पस देखने वाले हैं मैं VSTC स्टार्ट कर रहा हूँ लेकिन चुके मैं पहले ही इंस्टॉल कर चुका हूँ आपके बस जो भी सबसे पहले इंटरफेस आए आपने उसमें से सबसे पहले क्या करना है यह स्क्रीन आपके सामने आजाएगी जिसमें How to get started in 3 easy steps I suggest you as a beginner आप इनमें से किसी भी option मेना चाहें as a beginner आप सबसे पहले इसको cross कर दीजिए और उसके बाद आप blank project पे आजाएए अगर आप video editing स्टार्ट करना चाहते हैं blank project पे आजाएए project के नाम लिख दीजिए for example हम इसको test project क्या देते हैं उसके बाद अगर आप को background set करना चाह रहे हैं अभी as a beginner आप सिर्फ black background पे काम कीचिए सबसे बहतर है हम इसके बार में अगले tutorials में बात करेंगे के background को change क्यों किया जाना चाहिए कैसे करते हैं opacity क्या है यह बाकी साइच options आप अभी फिलहल ऐसे ही रहने दें this is a professional level software अभी आप इसको बिलकुल ऐसे ही चलने दें आपको जो by default setting है वो बहतरीन settings होती है आप as a beginner आप उसी को use करें finish का बटन दबाएं अब आपके सामने यह interface देखने में बहुत खतरनाक लगता है कि यहां पर क्या करना है और बहुत से लोग यहां पर आके इस screen के बाद मजीद आगे नहीं बढ़ पाते हैं को समझ नहीं आती है कि आगे क्या करना है हम कुछ simple steps करेंगे ताकि हमें बता चल सके कि हम इस software को कैसे use करने माने हैं सबसे अगर आप बाद करें तो यहां पर राइट साइट पर बॉटम पर हमें नजर आएगा there is a resource window यह resource window बहुत एहम है यही वो window है जहां से आप अपने मुख्त resources लेके आएंगे resources से मुरादी है कि आपकी raw videos होंगी जिसको आप edit करना चाहते हैं यह आप यहां पर लेके आएंग animations, images, sound और videos की options नजराएंगी अगर आप सबसे पहले कोई video लाना चाह रहे हैं आप इस video को right click कीजिए right click करने पे आपके सामने मुख्त options आजाएंगी जिसमें add video की option को select कीजिए अगर आप इसको add video करेंगे तो आपके सामने एक window खुल जाएगी इस window में जहां से आप अपन होना शुरू हो गई है इसका जो भी नाम होगा video का वो यहां जाहर हो रहा है यहां से अब इसको click करके आपने ड्रैग करके अपने timeline के ओपने आना है what is timeline यह नीचे आपको timeline नजर आ रही होती है देखिए यह मेरी वीडियो इस timeline के अंदर आ चुकी है this is a timeline इस timeline में बहुत स professional level software है और हम इसकी बाकी चीजों को के बारे में बाद में अगले आने वाले tutorials में बात करेंगे आज का tutorial सिर्फ बैसिक्स है तो basics में आप क्या सीखेंगे आज हम सीखने वाले हैं कि हम किस तरह से किसी भी video को यहां पर edit करेंगे editing में हम video को cut करना trim करना first करें कि मैं इस video को कु बढ़ा सकते हैं मैंने इस वक्त view area बढ़ा के कहां से बढ़ा सकते हैं बहुत से लोगों को नहीं समझाती है कि view area कैसे बढ़ाएं अगर राइट सेट पर देखें तो यहां पर एक zoom का button रहता है this is zoom in आप इसको negative को press करेंगे तो यह zoom out होता जाएगा आपका जो भी area है जो view area का एक टेबल horizontal lines parallel lines बन जाती है इन parallel lines को दबाने के बाद इसको ऊपर और नीचे किया जा सकता है यह आप इस area को कम जदा कर सकते हैं आपने timeline को बढ़ा कर सकते है timeline के अंदर जितने मजी videos आप डाल सकते हैं कोई limit नहीं है VSTC के अंदर जितनी मजी आप videos के अदर डाल दीज section मुझे section cut करना है तो very simple let's say मैं चाहता हूँ कि यह जो मैं शुरू वाला area है यह खतम हो जाए यहां से section को खतम करना चाहरा हूँ जिस section को भी खतम करना चाहरा हूँ मैं वहाँ पे exact position पे अपने इस cursor bar को ले आऊँगा this cursor bar is everything to mention the position आपका play position क्या है इसकी बहुत आसान shortcut की है आप किसी भी video को trim करना चाहरे हैं keyboard के ओकर control shift और left big bracket यह देखे यह शुरू का portion खतम हो गया अगर आपको शुरू शुरू में दिक्कत होती है अगर आप कोई भी काम करते हैं उसको reverse करना है तो control z दबाएं control z दबाने के बाद जो भी आपकी editing है वो वापस हो जाएगी यान इसके लिए हम उपर से button भी यूज कर सकते हैं आप button में देखिए उपर अगर आप देखें तो इसमें आपको लिखना नजर आ रहा है cut out fragment यह अगर आप किसी भी fragment को cut out करना चाहरे है this is the cut out fragment आपको scissors बनी भी आ रही है scissors क्या करेगी आपके fragment को cut कर देगी आप इस fragment को यहां सा है वो छोटा करना चाहरे है तो आप क्रिम स्टार्ट की option को select करेंगे क्रिम स्टार्ट समराद यह है कि अगर आप नीचे देखिए तो इस करसर बार यह जो मेरी करसर बार है जिसका मैंने आपको पहले mention किया this is important अगर आप करसर बार में गौल से देखें तो अगर आप क् यह करेंगा अगर आप ट्रिम एंड की option को select करते हैं तो बाद वाला portion वाइब हो जाएगा फर्स करेंगे हम इसको प्रिम स्टार्ट की option को select करते हैं और हम इसको शुरू वाला portion खतम हो गया अभी मैं इसको उठा के ड्रैग करके इसको time-line के शुरू में ले जाता हूं अब कि यह प्ले का बटन है play or pause और इसको first करेंगे मैंने यहां पर आके मैंने कहा कि यहां पर मैं इसको ट्रिम करना चाहता हूं इसको अब करने करने के लिए एक और बहुत अच्छी option जैसे ही आप बटन को दबाएंगे तो आपको नजल आएगा करने के लिए एक और बहुत अच्छी option जैसे ही आप बटन को प्लिक करते हैं यहां पर आपको शॉर्टकट भी बताया जा रहा है आपको बता रहे हैं कि कंट्रूल प्लस शिफ्ट प्लस आप बिक बैकेट प्रेस करेंगे यह हिस्सा कर जाएगा आपका इस शॉर्टकट को यह आखरे हिसा क्रेम हो गया अब हम एक और चीज सीखने वाले हैं कि अगर हम कोई भी इसके section काटना चाहते हैं मसले मैं इस वीडियो को काटना चाहता हूं यहीं मैं दम्यान में से कट करना चाहता हूं वीडियो को दो हिस्सों में काटना चाहता हूं तो वहीं उपर आया तो मेरे यह वीडियो दो पार्ट्स को देखना चाहता हूं तो मैं वीडियो के नीचे से पार्ट को ड्राइग करके कम कर दूँगा अगर मैं चाहता हूं कि वीडियो में क्या है उसको ड्राइग करके बढ़ा कर लोगा अब मुझे नजर भी आ रहा है कि वीडियो में बाद में काट लिया है मैं इस section को शुरू में लेकर आना चाहिए तो मैं इस section को उपर से अगर आप देखिए तो उपर एक जितने भी tabs को लिए इनमें से आप एडिट बड़े बटन को दबाईए और एडिट बड़े बटन को दबाने के बाद क्या होगा कि आपके पास वक्तिफ़ आप्शन आजाएंगी इनमें से आप डाउन टॉप बाटम नजर आएगा इसमें से आप अगर आपका जो भी section यहां highlighted है अगर आप गौर करें आपको नजर आएगा कि नीचे से हमारी वीडियो जो हमने कट की है इसमें से एक section जो उसके around एक green rectangle बनी वी है और दूसरा section जो उसके ground green rectangle नहीं थी जो आगई है मैं इसको क्लिक किया है तो first करें कि मैं जो भी करना चाहरा हूँ वो अपने right side बले cut portion के साथ करना चाहरा हूँ इसको हुआ है कि मैं वो वीडियो का section कट के वो शुरू में चला गया आप मैं चाहता हूँ कि जब मैं शुरू का section है वो आहिस्ता ऐस्ता fade in हो fade in करने के लिए मैं क्या कर दूँगा मेरे पास यहां मुखले buttons है सबसे पहले आप editor वादी option में जाएए आप जब editor वादी option में लेगी यह window देखने में बड़ी खतानाक से लगती है लेकिन आपको मैं अभी as a beginner level आप सिर्फ एक काम कीजिए आप जो भी fade in करना चाहते हैं from scene begin कर दीजिए तो जहां से scene begin हो रहा है वहां से fade in होगा इसो just click कर दीजिए okay बाकी options को मत चेड़िए अभी आपको अगर बाकी कि हम एक हम फेंडिन की लेंग्थ कितनी रखना चाहते है निए हम कितनी देर तक fredden चाहते है इसको चलाकर देख लीजे और क्या हुआ है कि हमारी जो ओपर वाने वीडियो है हो फेडिन हो यह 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 शुरू से वह नजर नहीं थी आ रहे लेकिन वह आहिस्ता आहिस्ता न ऐसको आप देख बाहँ को बंच आपे नमदार ड्रक्ट देखने 好 रहे और भी को यह सै क्षक्छन करता है इसन इल्चिंगे जबादा भी कर सकते हैं बढ़ा के wait करके इसको लंबा कर लें अगर आप फिए आउट सेक्शन को ज़़ा करना चाहर है तो यह प्रेडाइट सेक्शन जदाओ अब क्या होगा हमारी वीडियो यह तो पर जाना हो जाएगी और लिडियो लिए अब अगा है वापस जाना चाहर यह अब fade in और fade out इस पर काम कर रहा है यह रेखिए यह क्या हुआ कि उपर वीडियो आइसता इसता fade in हो गए और आप उपर वीडियो से बिखाई देरी यह नीचे वाली नहीं इस तरह से क्या हुआ कि हमने यह मुखलिफ sections बना दिया इसके और वीडियो को cut करना सीख लिया हम इसके बाद अगर आप इस वीडियो को save कर सकते हैं इसका बहुत असान तरीका है अगर आप उपर देखे यहां पर export project लिखा हो नजरा आप इसको export project कीचे और export project दबाने के बाद आपको right side पे एक बटन नजरा आएगा जिसका नाम है change name आपको change name में क्यों जाना है अगर आ आप इसको कहीं और save करना चाहरे हैं by default यह आपने folder के अंदर save करता है आप change name करें जहां पर भी आप इसको save करना चाहरे है उस जगह का address यहां पर ले आए इसको save कर दें आप save का button दबाएंगे तो यह project वहीं जाके save होगा लेकिन अभी यह save नहीं हुआ बहुत से लोग यह यहां आके रुक जाते हैं गलती कर जाते हैं वो समझते हैं का project save हो गया है उसके वादो ढूंते रहते हैं कि project कहां गया लेकिन project उनको मिलता ही नहीं है तो जब आप change name करके इसको कहीं पर भी save करना चाहरे हैं मसला मैंने इसको desktop पे save कर दिया test project के नाम से save का button दबाया अभ free version लेकिन यह कुछ भी नहीं है this is just a gimmick आपने इससे बिल्कुल नहीं घबराना है वो आपको कह रहा है कि you have to use premiere features in your project बिल्कुल इससे नहीं घबराएं hardware acceleration यह equally ऐसे ही काम करती है मेरे paid version में भी ऐसे ही काम करता है इसको just नीचे से आके continue का button दबा दें अब आपका project जोंस है video rendering शुरू हो गई depending upon the speed of your computer, आप आप computer fast है तो इस video rendering भॉक जल्दी complete हो जाएगी, depend कि अतना है also कि आपकी video की length फूप नहीं ज्यादा है, यह video rendering complete हो गई है, अब आपका project save हो चुकर, अब आप इस को okay कर दें, आप इस soccer को बंद भी कर सकते हैं, इस में पूछा कि आप save करना अगर आप इस project को in the form of VSDC format save करना चाहरे हैं, आप इसको बैसे भी save कर सकते हैं, ताकि बाद में आके same project के अंदर आपको changes करना चाहरे हैं, आप कर सकें, मैं इस project को save नहीं करना चाहरा है, यह तो सर्फ मैंने test के लिए, और यह video बनाने के लिए, आपको दिखाने के लिए मैं इसको नो कर दिया, और यह project बन दो गया, यह देखे मेरा test project यहां पड़ा हुआ है, और यह अब चल रहा है, जिस तरह से भी हमने इसको बनाना चाहरे हैं, उमीद है कि आपको यह video बहुत पसांद आई होगी, आप आने वाले जो इस series के BSDC training series की बाकी videos भी देखने के but you will also become an expert and you will also be able to do professional level editing, अगर वीडियो आपको अचे लगी है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए, वीडियो को लाइक कर दिजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर किजिए, अल्लाह आपका हामें आफरो